Hello everyone, welcome to my channel. तो पहले सबसे पहले मैं आपको ये दिखा दूं कि मेरे पास है ना, ये देखिए, इससे मैंने ना शॉल बनाया था जिसमें से मेरी ये वाली ऊन बच गई है, और इससे मैंने ना तिकोना वाला शॉल होता है ना वो बनाया था, और ये भी मेरी थोड़ी सी ऊन बच गई है, और इससे मैंने एक पर्स बनाया था। अगर आपने वो सब चीज़ें नहीं देखी हैं तो आप मेरे चैनल पे जाके देख सकते हैं, उनका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स और पिन कमेंट में दे दूंगी, ठीक है। तो मैं आज इन्हीं जो छोटी छोटी ये ऊन बची हैं इन्हीं से, क्योंकि इनकी है ना प्लाई तीनों की ऑलमोस्ट सेम ही थी, इसलिए ना मैं इन्हीं से आज है ना आपको बनाना बता रही हूँ, जो आपको है ना काफ़ी आसानी से बना लोगे। मैं फिर आपके लिए कुछ नया और अच्छा सा लेके आई हूँ, जो मेरे पास है ना आ, वो ये पचरंगी से है ना उन्हें जो मल्टी कलर वाली ऊन होती है वो थी, तो उसी से मैं आज बनाने वाली हूँ। तो ये फोर प्लाई की वूल है और मेरा जो क्रोशिया है वो फोर एम एम का है, ठीक है। तो चलिए, अगर आपको ये पसंद आए तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कर देना, आप लाइक करना बिल्कुल भूल जाते हैं। तो इसे ना बनाने में ना कितनी ऊन लगेगी और ये कितना बड़ा बनेगा, कितने इंच का होगा, वो सब मैं आपको है ना लास्ट में बताऊंगी। तो मेरी वीडियो को है ना आप लास्ट तक देखते रहना, तो आपको है ना बहुत अच्छे से समझ आ जाएगा। तो चलिए इसे फटाफट से बनाना शुरू करती हूँ। तो बनाने के लिए हमें इसमें क्या करना होगा, इसकी जो मैजिकल रिंग है वो थोड़ी हमें बड़ी बनानी होगी, ठीक है। इस तरह से मैजिकल रिंग क्या होती है कि हम इस तरह से ना ऐसे लपेटेंगे और ये राउंड के अंदर से ये डाल के इसे इस तरह से निकाल लेंगे, ठीक है। निकालने के बाद यहाँ पे एक सिंपल सी इसे नॉट लगा देंगे जिससे ये रुक जाए, और यहाँ पे एक दो तीन, तीन चेन लेंगे, डालेंगे और यहाँ पे एक डबल क्रोशिया, फिर से दो डबल क्रोशिया और ये तीन डबल क्रोशिया और ये चार डबल क्रोशिया, ठीक है। तो ये हम चार डबल क्रोशिया बना लेंगे। उसके बाद हमें क्या करना है, एक दो तीन, तीन चेन लेंगे, इसे पलटेंगे और जो हमने ये चार डबल क्रोशिया बनाए हैं इसी के ऊपर हम चार ही डबल क्रोशिया बना लेंगे इस तरह से, ठीक है। ये देखिए इस तरह से लास्ट में चार डबल क्रोशिया ये हो गए। उसके बाद हमें क्या करना है, देखिए इसे सीधा करेंगे और एक दो तीन चार, चार चेन बनाएंगे, ठीक है। चार चेन बनाने के बाद फिर से हम ये मैजिकल रिंग पे यहाँ पे आएंगे और यहाँ पे डाल के हमें इस तरह से एक डबल क्रोशिया, ये दो, तीन और ये चार, चार हो गए। अब इसे पलटेंगे, तीन चैन लेंगे और चार के ऊपर चार ही हम डबल क्रोशिया बना देंगे इस तरह से। तो ये क्या है कि है ना, जब हम इसे बनाते हैं ना तो हमारे एक लाइन में ही दो लाइन बन के ना तैयार हो जाती हैं। ठीक है, ये देखिए चार डबल क्रोशिया हो गए। फिर से इसे पलटेंगे, यहाँ पे एक दो तीन चार, चार चेन लेंगे और चार चेन लेने के बाद फिर से हम इस रिंग पे आएंगे और यहाँ पे ना फिर से हम ऐसे चार डबल क्रोशिया बनाएंगे। ठीक है, ये देखिए ऐसे, ये दो, ये तीन और ये चार। ठीक है, फिर तीन चैन लेंगे, इसे पलटेंगे और इन चार के ऊपर चार ही डबल क्रोशिया इसे बना लेंगे। ठीक है, ये हो गया। फिर इसे पलटेंगे, यहाँ पे फिर से हमें चार चैन लेनी है। तो ये देखिए इस तरह से हमारे है ना ये बनती चली जाएंगी। तो ये हमने जो बनाई है वो एक दो तीन, तीन बनाई है, ऐसे ही हमें आठ बनानी है। अगर आपको है ना ये लग रहा है कि ये धागा ऐसे हो रहा है तो इसे हल्का सा खींच लें और इसे बनाना शुरू कर दें ऐसे। ठीक है, तो जैसे हमने ये तीन बनाई है ऐसे ही आपको है ना पांच और बनानी है। तो टोटल आठ बना के फिर मैं आपको दिखाती हूँ कि आगे क्या करना है। तो ये देखिए हमने इसमें जो बनाई है वो एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, आठ हमने ये इसमें बना दी है। और अब जो हमें ना लास्ट में चार चेन लेके ये ज्वाइन करना है वो करना है, जहाँ पे हमने शुरू में ये चेन ली थी ना वहां पे डाल के इसे इस तरह से हम ज्वाइन कर देंगे। ज्वाइन करने के बाद एक दो तीन, तीन चेन लेंगे और ये ऊपर की साइड में आ जाएंगे यहाँ पे। ठीक है, इसके ऊपर की साइड में इसे इस तरह से ज्वाइन कर लेंगे। और अब हम यहाँ पे जो ये हमारी चैन है ना, यहाँ पे हम एक दो तीन, तीन चैन लेंगे और इस चैन में हमें बनाना है। जो ये पीछे चार चैन दी ना हमारी, ये इसमें हम एक, ये दो ये तीन और ये चार, चार हम डबल क्रोशिया बना लेंगे और तीन चैन लेंगे। और तीन चैन लेने के बाद हम यहाँ पे एक, दो, ये तीन और ये चार, ठीक है। और उसके बाद हम एक, दो, तीन, चार, चार चैन ले लेंगे और इसी के अंदर जो ये वाली चैन है ना, हम इसी के अंदर डाल के हम फिर से चार डबल क्रोशिया बनाएंगे इस तरह से। ये तीन और ये चार। उसके बाद में फिर से तीन चेन लेंगे और यहीं पे डाल के इस तरह से डबल क्रोशिया, इन्हीं चार के ऊपर चार ही डबल क्रोशिया हम बना लेंगे। तो हमने ना फर्स्ट वाली जो ये चैन है उसमें हमने ना दो बार ये बनाई है, ठीक है। अब हम आगे वाली पे जाएंगे, पहले यहाँ पे चार चैन लेंगे और जो ये अगले वाली है ना उसमें हमें फिर से इसी तरह से चार डबल क्रोशिया लेने हैं इस तरह से, और तीन चैन लेंगे और फिर से चार डबल क्रोशिया लेंगे इसके ऊपर, ठीक है, इस तरह से। और इसमें हमें बता दूं मैं आपको कि एक चैन में हमें ना दो बार ये बनाने हैं और एक चैन में हमें एक बार बनाना है, ठीक है। इसमें ना थोड़ा सा कंफ्यूजन हो जाता है, तो उसके लिए ना एक मिनट हम क्या करेंगे, पहले है ना इसे ना इकट्ठा कर लेंगे। इसमें हम जो ये हमारा धागा निकला हुआ है ना, इसे इस तरह से पकड़ के, जब यहाँ से पकड़ के हम ऐसे खींचेंगे ना, ये देखिए, तो ये हमारा इकट्ठा इस तरह से हो जाएगा। ये देखिए कितना आसानी से ना ये इकट्ठा एक साथ हो गया है और ये ना निकलता भी नहीं है। बस हम पीछे इसमें ना हल्की सी नॉट लगा देंगे, इसे कट कर देंगे तो ये निकलेगा भी नहीं, क्योंकि इसमें ना काफी अच्छे से ये आ, आ, मतलब रखा हुआ होता है। तो ये देखिए ये इस तरह से हमारा है ना पूरा हो गया है ना। अब हमें इसमें है ना क्या करना है कि जैसे हमें ना एक चैन में ये दो बनानी है और एक में एक बनाना है, तो उस चैन को हमें ना, क्योंकि इसमें ना फिर समझ नहीं आता है, हम ये ना पिन लगा के ना इसे आ, ये कर लेंगे कि इस वाली चैन में हमें दो बार बनानी है। फिर इस चैन को हम छोड़ देंगे, इससे अगली चैन में हम फिर से ये लगा देंगे। इस चैन को छोड़ देंगे और इससे अगले वाले चैन में हम फिर से लगा देंगे, जिससे ना ये अच्छे से है ना सेट हो जाए। और इसके बाद जो हमें दो बार बनानी है इसके ऊपर वाली में, जैसे यहाँ पे हमने शुरू वाली में नहीं लगाया था, तो हमें ना इसके ऊपर वाली में, इसमें जब हम इसे पूरा कर लेंगे ना उसके बाद हम ऊपर आएंगे तो उसमें हमें इसमें ना दो बार बनानी है, ठीक है। इसी तरह से हमें ये आ, बनाते जाना है। तो ये देखिए इस तरह से ये हमने ना अब लास्ट में ये चार चेन बना ली। अब हम अगले वाली पे आएंगे, इसमें से ये पिन हटा देंगे और यहाँ पे हम वो ही चार डबल क्रोशिया, ये दो, ये तीन और ये चार, चार डबल क्रोशिया हो गए। फिर इस तरह से तीन चेन लेंगे और फिर से चार डबल क्रोशिया बना देंगे, ठीक है। ये ये इस तरह से ये हो गया चार डबल क्रोशिया। फिर एक दो तीन चार, चार चेन लेंगे और इसी में डाल के हम डबल क्रोशिया बनाएंगे चार। तो ये देखिए इस तरह से मैंने ना ये पूरा का पूरा कर लिया है। देखिए एक में हमने ना ये दो बनाई है, जिसमें मैंने फर्स्ट वाली में इसमें ये पिन लगा लिया, क्योंकि दूसरी बार में हमें इसमें ही दो बार बनानी है। ये देखिए इस तरह से, ठीक है। ये देखिए सभी में मैंने ये पिन लगा लिया था। अब हमने ना ये कंप्लीट कर ली है। कंप्लीट ये वाली लाइन हमारी पूरी कंप्लीट हो गई है। तो अब आगे हमें ना क्या करना है वो दिखाती हूँ। इसे यहाँ पे जहाँ से हमने ये शुरू किया था ना, कोने पे ये चैन थी, वहां पे डाल के इसे इस तरह से ज्वाइन कर देंगे। और ज्वाइन करने के बाद एक दो और ये तीन चेन लेके और जो ये पीछे वाली चेन है इसमें डाल के इसे इस तरह से ज्वाइन कर लेंगे। अब यहाँ से ना ये पिन हटा देंगे और जो ये फर्स्ट वाली है इसमें हम है ना दो बार करेंगे, ठीक है। यानी कि पहले हम इसमें ना चार डबल क्रोशिया बनाएंगे, फिर तीन चैन लेंगे और फिर से इसके ऊपर हम चार डबल क्रोशिया बना लेंगे इस तरह से, ठीक है, हो गया। उसके बाद में एक दो तीन चार, चार चेन लेंगे और इसी में हम दोबारा से फिर से चार डबल क्रोशिया, बनाएंगे। देखिए तीन हो गए और ये चार, फिर तीन चैन लेंगे और फिर से यहाँ पे है ना चार डबल क्रोशिया बना लेंगे। ये दो, तीन और ये चार, ठीक है। और फिर एक, दो, तीन, चार, चार चैन लेंगे और अब हम अगले वाले पे जाएंगे, ठीक है। और जो ये चैन डबल ये पिन हमने हटाया था वो हम शुरू वाले जो ये चैन है इसमें डाल के लगा देंगे, जिससे हमें अगली बार में पता हो कि यहाँ पे हमें ना फिर से दो बार बनाना है, ठीक है। अब ये देखिए यहाँ पे हमारा पिन लगा हुआ है, यानी कि ये दो चैन बची हैं, तो इन दोनों में हमें एक एक बार ही ये बनाना है, ठीक है। चार डबल क्रोशिया, तीन चैन और फिर उसके ऊपर चार डबल क्रोशिया, ठीक है, इस तरह से। तो ये पूरा बना के फिर मैं आपको दिखाती हूँ कि आगे हम क्या करेंगे। ऐसे ही ये ना, ये एक दो दो बना लेते हैं और इसमें ना हम दो बार बना के फिर दिखाती हूँ मैं आपको। तो ये देखिए इस तरह से है ना मैंने ये बना लिए हैं। देखिए पहले इसमें दो बनाए, उसके बाद में एक एक, पहले यहाँ पे सिर्फ एक था, उसके ऊपर हमारी ये दो हो गई हैं, ठीक है, ठीक है। इसी तरह से है ना ये बढ़ती चले जाएंगे। ये देखिए दो इनके बीच में, ये हमने दो डिजाइन बनाए थे ना, इधर भी साइड ये हमारे एक में ही दो डिजाइन है और इसके बीच में हमारी ये दो बनी है। पहले हमारी एक बनी थी, अब दो हो गई, दो के ऊपर हमारी एक दो तीन, तीन होंगी, तीन के ऊपर हमारी चार होंगी, चार के ऊपर पांच होंगी, तो ऐसे ही ये बढ़ती चली जाएंगी। ये देखिए ये हमने दो बनाई है, उसके बाद में दो बार एक एक हमने दो बार बनाई है और ये देखिए बेपिन लगा हुआ है, यहाँ पे हम दो बार बनाएंगे, ठीक है। तो इसी तरह से है ना इसे हम है ना बढ़ाते चले जाएंगे सेम तरीके से। और जितनी देर मुझे आपको सिर्फ बताने में लग रही है ना उतनी ही देर में ये है ना बना है, क्योंकि ये काफ़ी आसान भी है और जल्दी जल्दी है ना ये काफ़ी जल्दी बन जाता है, क्योंकि एक लाइन ही इसके है ना साथ साथ दो दो लाइनें चलती हैं, तो ये है ना काफ़ी जल्दी बन के ना तैयार होगा। तो इसी तरह से हम इसे ना बढ़ाते जाएंगे। बस कोनों पे है ना हमें दो दो बार बनाने हैं, एक चैन में दो बार ये डिज़ाइन बनाने हैं और बीच में हमें एक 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 बार ही बढ़ाते चले जाएंगे। तो ये इसी तरह से है ना बढ़ता चला जाएगा। तो ये पूरा करके फिर मैं आपको दिखाती हूँ कि आगे हमें क्या करना है।
तो ये देखिए इस तरह से है ना हमने ये कंप्लीट कर लिया है पूरा का पूरा। और इसके बीच में जो हमने ना ये अगर इसकी लंबाई देखी जाए तो ये तीन है, जो ये बढ़ते जा रहे हैं ना, ये हमारे एक दो तीन, तीन है, दोनों दो दो के बीच में ये तीन है, यानी कि हमने एक दो और ये तीन, ये चार, चार लाइनें हमने बनाई हैं, ठीक है। तो अभी हमारी चार लाइन हुई है और तभी आप देख सकते हैं कितना बड़ा हो गया। अगर आपको सिर्फ इसी डिजाइन में ना बड़ा करते जाना है तो आप क्या करेंगे, ऐसे ही इसे बढ़ाते जाएंगे। लेकिन मैंने ये टिकलियों वाला बनाना है तो इसके बाद में हमें क्या करना है मैं वो दिखा देती हूँ आपको। इसमें हम क्या करेंगे, देखिए ये इस तरह से ना यहाँ पे इसे ज्वाइन कर देंगे, ठीक है। ज्वाइन करने के बाद एक दो तीन, तीन चैन लेके ऊपर वाली चैन में हम इसे ले जाएंगे। अब हमें इसमें क्या करना है मैं वो दिखाती हूँ आपको। इसमें हमें है ना इस तरह से है ना दो चैन लेंगे और जो ये वाली चैन है ना इसमें हम ऐसे करके एक दो ये तीन और ये चार, चार हाफ डबल क्रोशिया बना लेंगे। फिर अगले वाले में जाएंगे और उसमें भी इसी तरह से चार हाफ डबल क्रोशिया बना लेंगे, ठीक है, इस तरह से। फिर अगले वाली चेन पे जाएंगे, उसमें भी ऐसे ही चार हाफ डबल क्रोशिया बना लेंगे। तो ये पूरे में बना के फिर मैं दिखाती हूँ आपको। तो ये देखिए ये यहाँ तक हो गया। अब हमें ना ये देखिए दो है ना, ये इसके बीच में हम यहाँ पे दो बार बनाते थे उसमें आ गए हैं। तो इस कोने पे हमें क्या करना है वो मैं बताती हूँ आपको। तो ये देखिए इस तरह से दो डबल क्रोशिया हो गए और ये तीन, उसके बाद में एक दो, दो चेन ले लेंगे और यहीं पे हम तीन double sorry half double crochet बना लेंगे। ये देखिए इस तरह से, ठीक है, ये हाफ डबल क्रोशिया हो गए। फिर आगे वाले पे जाएंगे और यहाँ पे भी हम इसी तरह से हाफ डबल क्रोशिया बना लेंगे, ठीक है। बस कोने पे हमें ये इस तरह से बनाना है।
और सब में हमें सेम तरीके से बनाना है और पूरे में बना के फिर मैं आपको दिखाती हूँ। तो ये देखिए इसी तरह से मैंने ना इस वाली ऊन से ही तीन ये टिकली बना ली हैं, ठीक है। ये देखिए एक, दो और ये तीन। अब हम इससे ना टेबल रनर बनाने वाले हैं, तो हमें ये ना इस तरह से रखना है, ये देखिए ऐसे, ठीक है। और ये थर्ड वाला इसके इधर ऐसे, ठीक है। तो ये ऐसे करके ना ये बनेगा। तो इसमें जो हमें ना अभी है ना यहाँ पे मैं आपको बात बताऊंगी कि हमें ना किस तरह से ना इसे जोड़ना है। पहले हम इसमें ना यहाँ से देखिए किसी भी कोने से पकड़ेंगे और हम इसे शुरू करेंगे। अब इसमें मैं ना दूसरा कलर लगा देती हूँ, क्योंकि वो कलर में ना हमारे बीच की ये टिकली बन गई और जितनी भी बची कुची उन्हें उन्हीं से मैं ये बना रही हूँ, तो ये आपको है ना आगे अच्छा लगेगा। तो ये देखिए अब ये यहाँ से हम है ना फिर से ये कोने से यहाँ पे हम इसे ज्वाइन करेंगे और ज्वाइन करने के बाद यहाँ पे हम एक, दो, दो चेन लेंगे और इधर ही हम यहाँ पे एक, दो और ये तीन, तीन हम डबल क्रोशिया यहाँ पे बना देंगे, ठीक है। फिर अगले वाले जो ये जगह है यहाँ पे डालेंगे और यहाँ पे हम फिर से तीन डबल क्रोशिया बना देंगे, ठीक है। एक सेकेंड, हमने यहाँ पे ना एक चेन लेनी है जो मैं ना लेना भूल गई, मैं आपको फिर से बता देती हूँ। यहाँ पे पहले एक चेन लेंगे और फिर यहाँ पे हम तीन डबल क्रोशिया बनाएंगे, ठीक है। फिर एक चेन लेंगे और अगले वाले चेन में हम फिर से तीन डबल क्रोशिया बनाएंगे, ठीक है। फिर से एक चेन लेंगे और अगले वाले जो ये हिस्सा है इसमें डाल के हम एक, दो और ये तीन डबल क्रोशिया बनाएंगे। फिर से एक चेन लेंगे और फिर से हम यहाँ पे इस तरह से तीन डबल क्रोशिया बनाएंगे। फिर ये देखिए लास्ट आ गया, यहाँ पे डाल के हम इस तरह से इसमें तीन डबल क्रोशिया बना लेंगे। अब हमें क्या करना है, क्योंकि इसके बाद ये देखिए ऐसे आएगा, ये ऊपर की साइड में आएगा, क्योंकि हमने यहाँ से शुरू किया है, अब हम ये ऊपर की साइड में आ गए हैं। तो यहाँ पे हमें जो ये बीच वाली चेन है इसमें हमें एक, दो और ये तीन। फिर यहाँ पे दो डबल चैन बनाएंगे और फिर से तीन डबल क्रोशिया यहाँ पे इस तरह से बना लेंगे, ठीक है। फिर एक चैन लेंगे और अगले वाले इसमें डाल के फिर से तीन डबल क्रोशिया बनाएंगे, ठीक है। ये देखिए इस तरह से, ठीक है। ये देखिए फिर एक चेन लेंगे और यहाँ पे फिर से तीन डबल क्रोशिया। तो यहाँ तक बना के फिर मैं दिखाती हूँ कि आगे क्या करना है। तो ये देखिए ये यहाँ से यहाँ तक हमने बना लिया है और हम ये इसके बीच में नहीं आए हैं, ठीक है। और इसके भी हम बीच में नहीं करेंगे, ठीक है। और जो ये अगले वाला है ना, ये देखिए इसके आगे वाला ये इसमें डाल के हमें इस तरह से तीन डबल क्रोशिया बनाने हैं, ठीक है। उससे पहले इसमें ना हमें चैन लेनी थी, ये देखिए चैन लेके इसमें ना डाल के कोने वाले में और इसके बराबर वाले में डाल के हमें इस तरह से यहाँ पे तीन डबल क्रोशिया बना लेने हैं। फिर एक चेन लेंगे और अगले वाले इसमें डाल के हम फिर से तीन डबल क्रोशिया इस तरह से बना लेंगे, ठीक है। ये देखिए ऐसे। अब ये हमारा इसके साथ है ना जॉइंट हो गया है, लेकिन ये हमारा अभी तक जॉइंट नहीं हुआ है। इसमें चाहे तो हम सुई से टाँका लगा लें, नहीं तो मैं अभी आगे आपको जब बताऊंगी तो आपको अच्छे से समझ आएगा। तो ये इसी तरह से करते हैं, जैसे हमने ये बनाया है ना वैसे ही हम इधर साइड से बना लेंगे यहाँ तक ऊपर तक। ऊपर हमें तीन डबल क्रोशिया, दो चैन और तीन डबल क्रोशिया बनाने हैं। फिर इसके यहाँ पे आ जाएंगे और यहाँ पे भी हमें इस तरह से ही ज्वाइन करना है। पहले हम यहाँ तक बना लेते हैं, फिर मैं दिखाती हूँ कैसे ज्वाइन करना है। तो ये देखिए इधर से ये यहाँ तक हो गया। अब हम इसमें ना थर्ड वाला जो है वो जोड़ेंगे, ठीक है। उस पर भी इस कोने पे हम नहीं बनाएंगे। इसमें हमने देखिए चैन ले ली है पहले ही, और अब हम इसके अगले वाले में डाल के यहाँ पे तीन डबल क्रोशिया बना लेंगे। ये देखिए इस तरह से, ठीक है। फिर एक चेन लेंगे और अगले वाले में डाल के फिर से तीन डबल क्रोशिया बना लेंगे। ये देखिए इस तरह। फिर एक चेन लेंगे और से आगे वाले में डाल के फिर से तीन डबल क्रोशिया बना लेंगे, ठीक है। ऐसे ही ये हम प्रोसीजर, सेम प्रोसीजर करते चले जाएंगे, ठीक है। बस जो ये ऊपर वाला आएगा उसमें हमें ना तीन डबल क्रोशिया, दो चेन और तीन डबल क्रोशिया बनाने होंगे। देखिए इसमें जो ये ऊपर वाली दो चेन आएंगी ना, इसमें हमें तीन डबल क्रोशिया बनानी है पहले इस तरह से, फिर दो चेन और इसी में डाल के तीन डबल क्रोशिया, ठीक है। फिर एक चेन लेके आगे डाल के फिर से हमें इसी तरह से तीन डबल क्रोशिया बनानी है, ठीक है। ये देखिए ऐसे, फिर एक चेन लेंगे और इसी तरह से हम ये कोने तक बना लेंगे और कोने पे हमें फिर से वो ही तीन डबल क्रोशिया, दो चैन और तीन डबल क्रोशिया बनाने हैं और ये इधर कोने पे तक हम बना लेंगे। ये देखिए ये हम आ गए ना, तो इसके यहाँ पे बनाना है, इधर साइड बनाना है और इधर साइड यहाँ तक बना लेना है। तो ये इसके ना इधर चारों तरफ बना के फिर मैं दिखाती हूँ कि आगे हमें क्या करना है। तो ये देखिए इस तरह से मैंने यहाँ पे बना के और ये इधर और ये इधर पूरे में हमने बना लिया है और अब मैं दूसरी तरफ आ गई हूँ, ठीक है। तो दूसरी तरफ भी हमें सेम करना है, ये बीच वाले में हमें नहीं बनाना है और इसके बराबर वाले में हमने बना लिया है। अब हम यहाँ पे एक चैन लेके और इस आगे वाला जो हमारी ये है इसमें डाल के हम इस तरह से तीन डबल क्रोशिया बना लेंगे। फिर एक चेन लेंगे और अगले वाले में डाल के फिर से तीन डबल क्रोशिया बना लेंगे, ठीक है। फिर एक चेन लेंगे और अगले में डाल के हम फिर से तीन डबल क्रोशिया इस तरह से बना लेंगे, ठीक है। और ये ऊपर की साइड में दो चेन पे आके वही तीन डबल क्रोशिया, दो चेन और तीन डबल क्रोशिया बनाने हैं। ऐसे ही फिर यहाँ तक बनाने के बाद फिर यहाँ पे आ जाएंगे और ये बीच वाले को छोड़ के यहाँ पे और इधर साइड हम ज्वाइन कर लेंगे और इधर साइड ऐसे बना के फिर तीन डबल क्रोशिया, तीन चेन और यहाँ तक आ जाएंगे। तो ये यहाँ तक पूरा बना के फिर मैं दिखाती हूँ कि आगे हमें क्या करना है। तो ये देखिए ये हमने ना पूरा का पूरा है ना इस तरह से है ना बना लिया है, ठीक है। ये देखिए इधर साइड भी हमने ये पूरा बना लिया है और ये हम अब लास्ट में आ गए हैं जहाँ से हमने ये शुरू किया था। ये लास्ट में हम दो चेन लेके, सॉरी एक ही चेन लेके और यहीं पे डाल के हम तीन डबल क्रोशिया बना लेंगे, एक, दो और ये तीन। फिर यहाँ पे दो चेन लेंगे और जो ये वाली तीन वो थी जो हमने बनाए थे तीन डबल क्रोशिया, उसी में डाल के ये कोने पे हम ज्वाइन कर देंगे। अब हम इसमें ना इस तरह से लेके आगे ऐसे सिंपली निकाल के इसे आगे वाले यहाँ पे चेन पे ले आएंगे, ठीक है। और यहाँ पे लाने के बाद हम तीन चेन लेंगे और इस तरह से तीन डबल क्रोशिया यहाँ पे हम बना लेंगे, ठीक है। फिर एक चेन लेंगे, अगली वाली चेन पे डालेंगे, फिर से तीन डबल क्रोशिया बना लेंगे, ठीक है, इस तरह से। तो ऐसे ही तीन तीन डबल क्रोशिया लेके यहाँ तक बना लेंगे और यहाँ पे हमें तीन डबल क्रोशिया, दो चेन और तीन डबल क्रोशिया बनाने हैं, ठीक है। और फिर यहाँ पे भी ऐसे ही करेंगे। तो यहाँ तक बना के फिर मैं दिखाती हूँ आपको। तो ये देखिए इस तरह से हमने ये यहाँ पे सेकेंड लाइन बना ली है, ठीक है। तो अब हमें ना यहाँ पे क्या करना है वो मैं आपको बताती हूँ। ये यहाँ पे हम क्या करेंगे, ये वाला जो बीच वाली है ना इसे हम छोड़ देंगे और आगे वाली में ही डाल के हमें इस तरह से तीन डबल क्रोशिया, देखिए चैन लेने के बाद, चैन हमें हर तीन डबल क्रोशिया के बाद जरूर लेनी है, ठीक है। तो ये तीन डबल क्रोशिया और फिर अगले में डाल के फिर से तीन डबल क्रोशिया, ठीक है। ये देखिए फिर से चैन और तीन डबल क्रोशिया, ठीक है। तो ये इसी तरह से हमें बनाना है। ये देखिए इस तरह से यहाँ पे हमें नहीं बनाना है, जैसे हमने इसमें नहीं बनाया था ना, ऐसे ही यहाँ पे जो बीच वाला ये है इसमें हमें नहीं बनाना है, ठीक है। तो ऐसे ही हम इसे बनाते चले जाएंगे जितना भी चौड़ाई हमें करनी है। वैसे है ना मैं इसमें ना दो या एक दो एक दो लाइन ही बनाने वाली हूँ, तो ये उतनी ही बनेगी। तो ये इस तरह से फिर यहाँ पे कोने पे बना देंगे, यहाँ पे तीन डबल क्रोशिया, दो चेन और तीन डबल क्रोशिया। फिर इसी तरह से यहाँ तक बनाते हुए आएंगे और इधर साइड भी हम इस वाले में नहीं बनाएंगे, देखिए ये जो बीच वाला है ना, इसमें नहीं बनाएंगे, इसके इधर से ही डायरेक्ट इस पे आ जाएंगे और इससे फिर से ऐसे ही बनाएंगे, ठीक है। और यहाँ पे फिर से तीन डबल क्रोशिया, दो चेन, और उसके बाद में ये जो हमारे ये इधर कोना है, कोने पे बिल्कुल यहाँ पे भी तीन डबल क्रोशिया, दो चेन, और इसी तरह से बस ये जो जहाँ पे दो चेन है ना, वहाँ पे बस ध्यान रखना है, उसमें तीन डबल क्रोशिया, दो चेन और तीन डबल क्रोशिया ही बनाने हैं। फिर हम इधर साइड आ जाएंगे घूम के, इसमें भी हम यहाँ के बाद सीधा यहाँ आएंगे, बीच वाला ये हम छोड़ देंगे, ठीक है। तो इसी तरह से ये पूरा कंप्लीट कर लेते हैं। उसके बाद में ना इसकी जितनी भी लाइनें हमें बनानी है उतनी बना लेते हैं, फिर मैं दिखाती हूँ कि आगे हमें क्या करना है। तो ये देखिए इस तरह से हमने ये ना बना लिया है, ठीक है। और ये देखने में भी आप खुद भी देख सकते हैं कि कितना अच्छा सा है ना बन के ये तैयार, ठीक है। अब इसमें ना हमें आगे क्या करना है और किस तरह से करना है वो मैं आपको दिखा देती हूँ। देखिए मैंने इसमें ना दो लाइनें तो जैसे मैंने आपको बताया था ना सेम वैसे ही बना ली थी, उसके बाद में हमने ये वाली लाइन बनाई है। तो इस लाइन को बनाने के लिए हमने क्या किया है, ये देखिए किसी भी एक इस वाले इससे शुरू करेंगे हम, जैसे हमने यहाँ से शुरू कर दिया और इसकी आगे वाले में डाल के हम एक डबल क्रोशिया और दो डबल क्रोशिया, ठीक है। उसके बाद में एक दो तीन, तीन चेन और फिर से इसी में डाल के दो डबल क्रोशिया, ठीक है। और ये अगले वाले में डाल के इसे सिंपली ज्वाइन करना है। ऐसे ही हमने ये देखिए पूरे में बनाया है। और जो ये ऊपर का कोना है उसमें हमें कैसे बनाना है, ये देखिए इस तरह से डाल के डबल क्रोशिया और एक दो तीन चार पाँच, पाँच चेन और फिर से दो डबल क्रोशिया, ठीक है। ये देखिए इस तरह से। और ये अब अगले वाले में यहाँ डाल के इसे ज्वाइन कर देना है। यहाँ से मैंने ज्वाइन करके ये शुरू किया था और ये यहीं पे आके हमने ज्वाइन कर दिया। अब यहीं पे नॉट लगा के हम इसे कट कर देंगे। तो ये देखिए ये यहाँ तक हो गया। अब हम इसमें ना टेसल्स बनाएंगे। तो ये बनाने के लिए हमें क्या करना है, इस तरह से है ना, ये हम तीन हो गए, चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह सोलह सत्रह, ये सत्रह हमने है ना अट्ठारह, अट्ठारह बार हमने ये अपने हाथ पे इस तरह से ले लिया है। अब हम इसे है ना यहीं पे कट करेंगे और ये देखिए इसके बीच से भी हम इसे इस तरह से कट कर देंगे। ठीक है, कट करने के बाद हमें क्या करना है, ये देखिए इसके बीच में ये कोने पे है ना डाल के हमें ये टसल्स लगानी है। तो ये इस तरह से डालेंगे, ये देखिए, और यहाँ पे इसे ऐसे पकड़ के और इसे बांध देंगे। ठीक है, ये देखिए इस तरह से अच्छे से टाइटली हम इसे यहाँ पे बांध देंगे। ठीक है, ये देखिए यहाँ पे इसे नॉट लगा के और यहाँ पे इसे ऐसे ही कट कर देंगे और ये यहाँ पे पकड़ के इसे इकसार करके अच्छे से इसकी कटिंग कर देंगे। ठीक है, और ऐसे ही हम इसके ना दूसरी साइड भी लगा लेंगे। तो ऐसे ही लगा के फिर मैं दिखाती हूँ। तो ये देखिए इस तरह से हमने ये पूरा बना लिया है और ये टेबल पे कुछ इस तरह का लग रहा है। मैं काफी दूर से आपको दिखा रही हूँ क्योंकि इस टेबल की काफी चौड़ाई है, तो ये मतलब लंबाई है, तो ये काफी अच्छा लग रहा है। तो आप खुद भी देख के सकते हैं कि ये कितना प्यारा बन के लगा है। तो ये देखिए ये है ना डार्क पे, अगर आपकी है ना मतलब लकड़ी के कलर की है या डार्क कलर की है तो उस पे ये ना इस तरह का लगेगा और देखने में काफ़ी सुंदर लग ही रहा है। और मेरे पास है ना मतलब काफ़ी सारे फूल और वो होते हैं जो हमारे पास बने हुए होते हैं, आप चाहें तो यहाँ बीच में ना उसे लगा सकते हैं, लेकिन ये ऐसे भी बहुत से आप इसे ऐसे भी रखेंगे ना तो भी ये काफ़ी अच्छा लगेगा। ये देखिए क्योंकि ये मल्टी है और मैंने ना बची कुची ऊन से ही ये पूरा का पूरा बनाया है, तो ये है ना वैसे भी है ना काफ़ी अच्छा लगता है। और इसमें ना मेरे क्योंकि ऊन से मैं ना शॉल पहले ही बना चुकी हूँ तो वो ऊन तो मेरे पास थी ही, और जो मेरे उन वाले अंकल हैं या मैं जहाँ से लेती हूँ वहाँ से उतनी वापस तो होती नहीं है, तो मेरे लिए तो ये रखी हुई ऊन थी और उसी से मैंने ये पूरा का पूरा तैयार कर लिया है। तो ये तो मुझे तो बिना पैसे के ही पड़ा ना, क्योंकि है ना ये मेरी बची हुई ऊन थी। तो ठीक है, आप भी इसी तरह से है ना, जैसे मैंने इसमें ना ये तीन फूल इस तरह के बने हैं, अगर आपकी मेज और बड़ी है तो आप तीन की जगह चार बना सकती हैं। चार बनाएंगी तो ये उसमें उतना हो जाएगा, या पांच बनाएंगी वो आप अपनी टेबल पे रख के देख लीजिए, उस तरह से बना लीजिए। तो ये आपको कैसा लग रहा है मुझे एक कमेंट करके ज़रूर बताना। और इसी तरह से अगर आपके पास है ना और भी कम ऊन है, मतलब एक साथ नहीं बन सकता है सब कुछ, तो आप है ना जो ये लाइनें हैं ये भी अलग अलग मतलब ऊन से बना सकती हैं तो भी ये उतना ही अच्छा लगेगा। तो चलिए, आपको ये कैसा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। मैं ऐसी ही अच्छी अच्छी वीडियोस आपके लिए लाती रहूँगी। मिलते हैं अब एक नई वीडियो के साथ। Bye everyone and thanks for watching.